वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं अंतरिक्ष में घटने वाली एक अजीब गरीब घटना, जिसे हम तारों का टूटना भी कहते हैं। आपने कई बार रात के समय एक प्रकाश को चलते हुए अचानक गायब होते हुए देखा होगा और बचपन में तारे टूटने पर भी मन्नतें पूरे होने की कहानी भी सुनी होंगी। आज के वीडियो में हम यही जानेंगे कि ये तारे टूटना आखिर होता क्या है और किस वजह से ये तारे आज ज़मीन पर आ गिरते हैं। चालू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल को बिल्कुल नए हैं तो हमारे वीडियो को सब्सक्राइब कर दे ताकि आने वाली ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ब्रह्मांड में कई तरीके की meteroids यानी उल्का पिंड मौजूद है। जब ये उल्का पिंड पृथ्वी के वातावरण में प्रवेश करती है तो उन्हें ही हम तारे टूटना कहते हैं। दरअसल उल्का पिंड की उत्पत्ति का विषय बहुत विवादास्पद है। इस विषय पर अनेक मत है। कहा जाता है कि इनमें से कुछ में पृथ्वी, चंद्रमा, सूर्य और धूमकेतु आदि का अंश माना गया है और एक मान्यता के अनुसार यह भी कहा जाता है कि इनकी उत्पत्ति एक ऐसे ग्रह से हुई जो पूर्णतः विनष्ट हो गया है। दरअसल ब्रह्मांड में बहुत से ऐसे ग्रह हैं जो घूमते रहते हैं। इनमें से एक ग्रह दूसरे से टक-, टकराकर पूर्णतः टूट गया होगा और जिसके अरबों की संख्या में छोटे-छोटे बड़े खंड बने जो उल्का रूप में ब्रह्मांड में घूमते रहते हैं, जिनकी अगर आकार की बात की जाए तो हम कल्पना भी नहीं कर सकते इतने बड़े आकार के यह उल्का हो सकती है। आपको यह तो ज़रूर पता चल गया होगा कि आखिर ये उल्का बनती कैसी है। आकाश में कभी-कभी एक ओर से दूसरी ओर अत्यंत वेग से जाते हुए अथवा पृथ्वी पर गिरते हुए जो पिंड दिखाई देते हैं उन्हें ही हम उल्का कहते हैं या तारे टूटना कहते हैं। इन्हीं उल्काओं का जो अंश वायुमंडल में जलने से बहकर पृथ्वी तक पहुंचता है उसे हम उल्का पिंड कह सकते हैं। इनकी अनुभूति हम दिन के समय सूर्य के प्रकाश में तो बिल्कुल नहीं कर सकते, लेकिन प्रत्येक रात्रि को उल्काएं अनगिनत संख्या में देखी जा सकती है, किंतु इनमें से पृथ्वी पर गिरने वाले पिंड की संख्या अत्यंत अल्प होती है। जब यह पृथ्वी के वातावरण में तेज गति से आती है तो इनमें घर्षण की वजह से आग लग जाती है, जिन्हें हम तारे टूटना कहते हैं। इनकी गति और कभी-कभी आकार इतना बड़ा होता है कि एक सरोवर तक पृथ्वी पर बना सकता है, जिसका एक जीवंत उदाहरण है महाराष्ट्र के बुल्ढाना जिले में बने हुए लोनार सरोवर, जो आप में से कई लोगों ने यह सरोवर देखा भी होगा। तो आप जान सकते हैं कि एक उल्का पिंड इतनी बड़ी भी हो सकती है कि पूरी पृथ्वी को ही नष्ट कर दे। अगले वीडियो में हम लोनार सरोवर के बारे में आपको विस्तृत जानकारी देंगे कि लोनार सरोवर आखिर बना कैसे और इसके पीछे क्या धार्मिक कहानियां हैं और क्या इतिहास है। तो आप हमारे वीडियो को इसी तरह से देखते रहिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी से जल्द मिले और आप इसी तरीके की जानकारी रहे।